आज का ये बहुत ही खास वीडियो है एसएससी वाले के लिए, जो भी टेंथ स्टैंडर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं। Science 1 के लिए मैंने बहुत ही important question, most important question जो आपके हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ आज। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मतलब ये जो भी आज सेशन होने वाला है आप स्क्रीनशॉट मारते रहिएगा, ठीक है। तो मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ जो आपके टेंथ स्टैंडर्ड में अभी तक अगर आपकी पढ़ाई नहीं भी हुई है तो भी आप लास्ट मोमेंट पे बहुत ही अच्छे स्कोर कर सकते हो। टेंथ स्टैंडर्ड का ये आपका वीडियो लेक्चर है। इस लेक्चर में आपको मैं Science 1 के जितने भी क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैं आज सब क्वेश्चन आपको बताने वाला हूँ। तो मेरे साथ बने रहिए पूरे वीडियो में, वीडियो स्किप नहीं करिएगा क्योंकि सारे जो क्वेश्चंस है उसका आंसर के साथ है, तो स्क्रीनशॉट मारते रहिएगा तो आप लोगों को जो भी आंसर्स वगैरह है वो मिलते रहेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन और आंसर दोनों है यहाँ पे, तो इसके लिए आप लोग स्क्रीनशॉट मारते रहिएगा और आप लोग समझते रहिएगा कि क्या है। ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है, तो आपके फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो जो भी टेंथ स्टैंडर्ड में है, आप आगे Science ले रहे हैं और अभी अगर आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, Chemistry Avi को। मेरे को इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो, आप टेलीग्राम चैनल भी मेरा ज्वाइन कर सकते हो, ट्विटर पे हो गए तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। बट अभी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ये मेरे को भी बहुत हेल्प हो जाएगा और आप लोगों को भी मैं जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं बताते रहूँगा। तो इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहिए, जिससे कि आप लोगों को इम्पोर्टेंट जो भी है आपका टेंथ स्टैंडर्ड में वो आपको अपडेट मिलते रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि फर्स्ट आपका क्वेश्चन जो है, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपका मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड। ये जो मेथड है आपके एग्जाम में पूछा जाता है, मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड। तो सबसे पहले फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके आगे इसका एक और पार्ट है, उसका भी स्क्रीनशॉट लेना है आप लोगों को। ये है आपका मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड, ठीक है। ये मेथड आपके एग्जाम में आएगा, तो ये पेज का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, ज़्यादा मैं डीप में नहीं जाऊँगा आज, कुछ भी ज़्यादा एक्सप्लेन करने के मूड में नहीं हूँ। आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहो, आप लोगों को ये जो क्वेश्चन आंसर्स है सब मिलते रहेंगे।
तो वो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो देखो मैग्नेटिक सेपरेशन मेथड जो है आपका, इसके अंदर क्या होता है, जो आपके ओर या कंपाउंड जो होते हैं बाहर से लाते हैं उसको इसमें डाला जाता है, और मेटल और नॉन मेटल की इम्प्योरिटी है, मैग्नेटिक बेल्ट होता है तो मैग्नेट से क्या चिपक जाता है, मेटल, तो मेटल चिपक जाएगा और नॉन मेटल आपके यहाँ पे कलेक्ट हो जाएंगे, जो भी नॉन मेटल कंपाउंड है, और मेटेलिक कंपाउंड इस वाले में आपके कलेक्ट होंगे जो मैग्नेटिक बेल्ट से चिपके हुए रहेंगे। ठीक है, ये मैग्नेटिक सेपरेशन इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपका यहाँ पे लाइट, वाइट लाइट को जो सेवन कलर्स में ट्रांसफ़र होता है ग्लास बीम के थ्रू, ये आपको आएगा एग्जाम में। तो ये सेवन कलर्स प्रॉपरली याद कर लेना। विबग्योर जो है आप लोगों का violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, ये आप प्रॉपरली याद कर लेना। जो सनलाइट वाइट लाइट रहता है वो प्रिज्म पे लगने के बाद सेवन कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला आप लोग याद कर लेना प्रॉपरली। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका भी ले लिया रहेगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका ये देखो आई आँख का जो है आपका किस तरीके से होता है लेंस और रेटिना वगैरह, तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी आप लोग फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आई वाला जो क्वेश्चन है आप लोगों का आएगा, ठीक है। तो जो चश्मा वगैरह लगा रहता है, कौन सा लेंस वगैरह यूज़ करेंगे कब, ये सारे क्वेश्चन भी एक बार पढ़ लेना, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। आपका देखिए आईयूपैक नेम जो है आपके एग्जाम में आता है, तो यहाँ पे डायरेक्टली जैसे आपका बोल दिया कॉमन नेम दे देता है समटाइम, और बोल देता है कंपाउंड बनाओ प्लस आईयूपीएसी नेम लिखो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड है जिनका कॉमन नेम दिया जाता है, वो लिख लो। आपका एसिटाइलिन होता है, ट्रिपल बॉन्ड, अल्डिहाइड होता है आपका यहाँ पे सी एच ओ, और अमाइन एन एच टू ग्रुप। ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड है जो डायरेक्ट कॉमन नेम दे के पूछे जाते हैं स्ट्रक्चर। बाकी आपको अगर आईयूपीएसी नहीं आता है करने तो मेरा एक वीडियो है, ये नहीं समझना वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है या इलेवेंथ स्टैंडर्ड का है, आप लोग भी वो चीज़ देख के आईयूपैक नेम सीख सकते हो। बहुत ही सिंपल वे में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, तो वहाँ से आप लोग सीख सकते हो। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। आगे बढ़ता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए आपके फंक्शनल ग्रुप जो कंपाउंड है ये सारे भी एग्जाम में आते हैं। डायरेक्टली आपको समटाइम फंक्शनल ग्रुप दे दिया जाता है, या फिर आपको फिल इन द ब्लैंक्स रहता है, यहाँ पे आपको एम्प्टी रहेगा, आपको बनाना रहेगा कि कौन सा कंपाउंड यहाँ पे आने वाला है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अल्कोहल में ओ एच होता है, अल्डिहाइड में सी एच ओ होता है, कीटोन में सी ओ ग्रुप होता है, कार्बोक्सिलिक जो एसिड है वहाँ पे C double bond O, O H होता है, एंड ईथर, ईथर में ओ होता है। तो ईथर वगैरह इतना नहीं इंपॉर्टेंट है, but alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ले लिया रहेगा तो आगे बढ़ते हैं, और नहीं जो ले पा रहे हैं वो बैक करके वीडियो को वापस से स्क्रीनशॉट ले सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके केमिकल रिएक्शन जो है यहाँ पे combination reaction, combination, oxidation, double displacement, तो ये रिएक्शंस जो है आपको मैंने यहाँ पे जो दिखाए हुए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है जो आप लोग यहाँ से कर लेना। ओके, जो आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन है इसमें दो कंपाउंड कंबाइन हो जाते हैं, कॉम्बिनेशन में दोनों कंबाइन हो जाते हैं। ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्या होता है, देखो ऑक्सीडेशन का मतलब पता ही है, addition of oxygen, removal of hydrogen. देखो हाइड्रोजन को क्या कर दिया, निकाल दिया। ओके, फिर डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है कि ये पॉजिटिव इसके नेगेटिव के साथ जाएगा, इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव के साथ जाएगा और डबल डिस्प्लेस हो जाएगा, मतलब कॉपर आयोडीन के साथ जाएगा और पोटेशियम क्लोरीन के साथ जाएगा। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन ये याद कर लेना, बहुत ही सिंपल सा है। एंड बैलेंसिंग केमिकल इक्वेशन सारे के सारे कर लेना, आप लोग को बैलेंस करने आना चाहिए। तो एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट मार्क लिख लेना कि बैलेंसिंग केमिकल इक्वेशन बैलेंस करने के लिए आपको आना चाहिए। Most important question balancing chemical equation लिख के ले लो किधर साइड में, बैलेंसिंग केमिकल इक्वेशन आपके एग्जाम में आएगा 101%, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो atomic radius goes on decreasing while going from left to right, ये आपको रीज़न पूछ सकता है क्यों एटॉमिक रेडियस डिक्रीज होता है जब हम लोग लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं। तो यहाँ पे एक मैं पॉइंट बता देता हूँ, आप ओन वर्ड में लिख सकते हो। लेफ्ट से राइट जाएंगे तो साइज ऑफ एटम छोटा हो जाता है, तो छोटा अगर साइज है हो रहा है तो रेडियस भी क्या होगा, छोटा होगा। अगर आप स्पीयर गो जो आपका राउंड है उसको छोटा करते जाओगे तो आपका साइज भी क्या होगा, ऑब्वियसली छोटा होगा। तो याद कर लेना कि एटम से जो न्यूक्लियस का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज हो जाता है, इसके वजह से साइज क्या होने लगता है, डिक्रीज होने लगता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, why are geostatical satellite not useful for study for polar region. ये क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना ये क्वेश्चन, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो भी है। देखिए 19 में क्वेश्चन ये पूछा गया है, 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। मैं बोल रहा हूँ जो और भी टाइम पूछा गया है, तो इसके लिए क्योंकि ये आपके डेली लाइफ के आ, होता है, इसके लिए ऐसे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। देन ये वाला आपका एक फॉर्मूला है, one upon F is equal to one upon U minus one upon one upon V minus one upon U. इस फार्मूला के बेसिस पे प्रॉब्लम पूछा जाता है। तो ये टाइप का जो प्रॉब्लम मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये टाइप का प्रॉब्लम कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए आपके फोकल लेंथ एफ की वैल्यू जो आपका दिया हुआ है एफ की वैल्यू और यू की वैल्यू भी दी हुई है, तो ये दोनों की वैल्यू आप पुट करके निकाल सकते हो, ठीक है। सबसे पहले आप गिवन लिखना, देन फॉर्मूला लिखना एंड देन उसका प्रॉब्लम को सॉल्व करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका प्रॉब्लम में एक।
आगे केपलर लॉ, केपलर लॉ आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सबसे फर्स्ट स्टार्टिंग में यही फर्स्ट चैप्टर का यही एक इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड तीनों लॉ इंपॉर्टेंट है, केपलर लॉ के तीनों लॉ इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट मार लीजिए फटाफट। मैंने इसके लिए आपके लिए क्या लाया है, क्वेश्चन और आंसर फटाफट इसके लिए मैं कंप्लीट करा रहा हूँ आपको कि आपका एग्ज़ाम है, आप लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे यूट्यूब पे या फिर किधर पे भी। आप लोग को मैं छोट कम टाइम में ज़्यादा चीज़ें बताने को चाह रहा हूँ, ठीक है। तो फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका डोबेराइनर थ्योरी, डोबेराइनर थ्योरी इतना छोटा सा स्टेटमेंट नहीं है, थोड़ा और है, तो वो आप लोग एक बार अपने बुक में से देख लेना। डोबेराइनर ट्राइस का जो रूल है वो एक बार देख लेना, ठीक है। डोबेराइनर आएगा। देन न्यूलैंड, न्यूलैंड भी आपको क्वेश्चन आ सकता है, न्यूलैंड का भी, ठीक है। न्यूलैंड कर लेना, स्क्रीनशॉट मार लीजिए, न्यूलैंड का पूरा है। फिर आगे बढ़ते हैं, न्यूलैंड के बाद मेंडलीव, मेंडलीव भी कर लेना और मॉडर्न पीरियोडिक लॉ जो है वो भी आप पढ़ लेना एक बार, ठीक है। ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसमें से मेंडलीव जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू अदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए endothermic reaction and exothermic reaction, most important question, most important, mark कर लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका endothermic and exothermic reaction, mark कर लीजिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। आगे बढ़ते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका सबसे ज़्यादा राइट हैंड थंब रूल पूछा जाता है, राइट हैंड थंब रूल, ये वाला क्वेश्चन आप अच्छे से करके जाइएगा, राइट हैंड थंब रूल, ठीक है, मार्क कर लीजिए right hand thumb rule, screenshot ले लीजिए, जो भी है आप कर रहे हैं, स्क्रीनशॉट ले रहे हैं तो स्क्रीनशॉट फटाफट लेते रहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राइट हैंड थंब रूल, उसके बाद आपका left hand rule, left hand rule भी इंपॉर्टेंट है आपका, right hand thumb rule and left hand rule दोनों ही आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आते हैं, तो मार्क कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा properly. Left hand thumb rule and आपका Fleming left hand rule and right hand thumb rule, दोनों के दोनों आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ये आप उसका स्टेटमेंट है, तो ये तो पहले ही बताया, वही वाला क्वेश्चन आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, फैराडेज लॉ, फैराडेज लॉ आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है and right hand thumb rule का यहाँ पे वापस स्टेटमेंट है। फैराडे लॉ, लॉ याद कर लीजिएगा, फैराडे लॉ क्या है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
मैंने आज जितने भी क्वेश्चन लाए हैं, लाया है आपके लिए विथ आंसर लाया है, और ये सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके जो राइट हैंड रूल है ये वापस मैंने बनाया है यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपने पीछे भी देखा, वही क्वेश्चन यहाँ पे वापस आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये जो डायग्राम है आपका फिगर, ये फिगर पे आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकता है कि क्या हो रहा है। तो फिगर में आपको नेमिंग करने को दे सकता है या फिर उसका प्रोसेस लिखने को दे सकता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका जो आंसर है वो याद कर लीजिएगा प्रॉपरली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये जो लेंस का फॉर्मूला है मैंने बताया था पीछे एक प्रॉब्लम के लिए, तो ये इसका फॉर्मूला के ऊपर भी डायरेक्टली स्टेटमेंट पूछ लेता है, तो ये भी आप लोग कर लीजिएगा अच्छे से। देन आपका ये जो है, आ, क्या बोलते हैं, लेंस का प्रोसेस एंड उसका फॉर्मूला, तो ये वाला भी आप लोग पार्ट कर लीजिएगा। लेकिन ये ऊपर का क्वेश्चन नंबर फोर जो यहाँ पे है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू दिस, तो फोर वाला बहुत ही अच्छे से कर लीजिएगा, स्क्रीनशॉट मार लीजिए इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका explain the term structural isomer with example. मतलब आपको यहाँ पे स्ट्रक्चरल आइसोमर बनाना है। Structural isomer most important question है आपका, स्ट्रक्चरल आइसोमर। तो यहाँ पे आपको एग्जांपल भी देना पड़ेगा। हाँ, यहाँ पे देखिए मैंने आपके लिए एग्जांपल भी दिया हुआ है, तो वो उसका स्क्रीनशॉट मार लीजिए। और ये आपका उसका एग्जाम्पल है, जो ब्यूटेन वाला है उसको क्या किया, जो आइसोमर होता है उसमें सेम केमिकल फॉर्मूला होता है बट स्ट्रक्चर में, मतलब ये कार्बन को उठा के इधर किधर लगा दिया, ठीक है। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आता है, मार्क कर लीजिए। देन ये वाला क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके सारे रिएक्शन में, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन क्या होता है, हाइड्रोजन को निकालो क्लोरीन डालो, हाइड्रोजन को निकालो क्लोरीन डालो, बहुत सिंपल सा है, सारे के सारे स्टेप अच्छे से कर लेना। सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, जनरली सिर्फ हाइड्रोजन को निकालते हैं मीथेन में से, क्लोरीन को डालते हैं, जितना हाइड्रोजन दिखेगा निकालते जाने का, जितने बार पूछा उतने हाइड्रोजन क्या होंगे, मीथेन के निकलेंगे। जैसे इसमें तीन बार पूछा तो तीन बार आपके मीथेन में से तीन हाइड्रोजन निकले, वहाँ पे तीन क्लोरीन आ गया, दिख रहा है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, अच्छे से कर लीजिएगा। देन स्टेरिफिकेशन आपका ऑर्गेनिक में से जो आपका कार्बन वाला चैप्टर है, स्टेरिफिकेशन मतलब एसिड एंड अल्कोहल दोनों मिलाएंगे तो क्या बनेगा, एस्टर बनेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका। एंड सेपोनिफिकेशन रिएक्शन, ये भी आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो मार्क कर लीजिएगा दोनों को, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। तो एस्टर और सोडियम हाइड्रोक्साइड से आपका सोडियम सॉल्ट बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा।
Next question, electroplating. Electroplating आपको पूछा जाता है और प्लस इसका एप्लीकेशन पूछा जाता है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहाँ पे यूज़ होता है, तो आप लोग को पता रहना चाहिए कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग आपका कहाँ पे यूज़ होता है। तो जो आपके गोल्ड के वन ग्राम गोल्ड वगैरह रहता है वहाँ पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग मेथड का यूज़ करके ही बनाया जाता है। तो याद कर लीजिएगा अच्छे से इलेक्ट्रोप्लेटिंग मेथड विद डायग्राम। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो अभी मैंने आपको बताया सब्सटीट्यूशन रिएक्शन इस तरीके से भी पूछ सकता है। Chlorine is treated with methane, तो क्लोरीन और मीथेन का रिएक्शन यहाँ पे प्लस आएगा, ठीक है। C H four plus C L two आएगा, यहाँ पे प्लस मार्क कर लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे प्लस। और आपका ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आ रहा है, तो इसको भी स्क्रीनशॉट मार लीजिए जल्दी से। आगे बढ़ते हैं। आपका मेंडलीव पीरियोडिक टेबल और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में डिस्टिंग्विश बिटवीन, डिस्टिंग्विश बिटवीन दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं इस बार, दो क्वेश्चन आएंगे इस बार एग्जाम में। तो आपके डिस्टिंग्विश बिटवीन जितने भी है करना है, मैं आपको बहुत से डिस्टिंग्विश दे रहा हूँ यहाँ पे, और सारे के सारे इंपॉर्टेंट वाले डिस्टिंग्विश है। पहला आपका most important Mendeleev periodic table and modern periodic table में डिफरेंस क्या है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट मार लीजिए इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next distinguish between reflection of light and refraction of light, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम के लिए, तो इसको मार्क कर लीजिए, स्क्रीनशॉट मार लीजिए जो भी आप कर रहे हैं। डिस्टिंग्विश बिटवीन आपका दो क्वेश्चन आएगा, ये मार्क कर लीजिए। चलिए आगे, simple microscope and complex microscope में क्या डिफरेंस है, ये आपको एग्जाम में आएगा। जितना मैं दे रहा हूँ इतना ही पॉइंट आप लोग लिखिए एग्जाम में, बहुत आपका आ, इतना पॉइंट आपको काफ़ी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये स्क्रीनशॉट मारते जाइए, जितना भी है आप लोग स्क्रीनशॉट मारते जाइए, आपके पास क्वेश्चन का कलेक्शन बनते जाएगा। Next, saturated hydrocarbon and unsaturated hydrocarbon, जो आपके सिंगल बॉन्डेड कंपाउंड होते हैं सैचुरेटेड होता है, डबल और ट्रिपल बॉन्ड अनसैचुरेटेड होता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर है, तो इसको भी मार्क कर लीजिए। ये क्वेश्चन अच्छे से करके जाइएगा। डिस्टिंग्विश बिटवीन जितना भी दे रहा हो वो उतना भी करोगे तो मोर देन इनफ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अल्केन एंड अल्कीन के बीच में distinguish between alkane and alkene के बीच में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ आपका, अल्केन एंड अल्कीन के बीच का डिस्टिंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, आपका कॉन्वेक्स लेंस के बारे में पूछ सकता है, यूज पूछ सकता है कॉन्वेक्स, और स्टेट पूछ सकता है आपका कॉन्वेक्स लेंस का। तो कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस जो है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका लेंस चैप्टर में से, दोनों क्वेश्चन कर लीजिएगा अच्छे से, स्क्रीनशॉट मार लीजिए इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका लेंस में ही सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में पूछ सकता है, सिंपल माइक्रोस्कोप के बारे में, तो ये इसका डायग्राम के साथ, डायग्राम जितना भी दिख रहा है डायग्राम इंपॉर्टेंट्स है, ठीक है, डायग्राम का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके लिए डायग्राम वाले क्वेश्चन अच्छे से करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये उसका और आगे वाला पार्ट है क्वेश्चन का, तो इसको भी फटाक से क्या कर लीजिए, स्क्रीनशॉट मार लीजिए उसी क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है इसी का ये पार्ट है, तो इसका भी स्क्रीनशॉट साथ में ही रखिएगा, दोनों का एक ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका कार्बन कंपाउंड के बारे में। यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक्स दे सकता है, तो ये फिल इन द ब्लैंक्स आपको फिल करना है, मतलब इसके चार नाम लिखना है अल्कोहल के, तो methanol, ethanol, propanol and butanol, ऐसे चार आपका पता है हम लोग को। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, एक को मीथेन, दो को प्रोपेन, दो को इथेन, तीन को प्रोपेन, चार को ब्यूटेन बोला जाता है, ठीक है। तो इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, स्क्रीनशॉट मार लीजिए, और ऐसे क्वेश्चन आपको आते हैं एग्जाम में। चलिए आगे देखते हैं। केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, इस टाइप का डायग्राम आएगा, इसके ऊपर आपको स्टेटमेंट पूछेगा, तो ये आपको आता है क्वेश्चन, मैंने और भी लिया है आई थिंक इसका, तो ये मार्क मार्क कर लीजिएगा, और इसका अगर क्वेश्चन आंसर मिलता होगा तो कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है ये, ठीक है, मार्क कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का, बैलेंसिंग कर लीजिएगा। चलिए आगे, draw the neat label diagram, किसका experiment arrange in study magnetic field produce around the strain current and carrying conductor के बीच में, तो ये वाला क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आ रहा है, तो ये वाला क्वेश्चन भी अच्छे से कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, स्क्रीनशॉट मारते रहिएगा जितना भी मैं दे रहा हूँ। देन आपका नीट लेबल डायग्राम मैं जो बता रहा हूँ स्किप नहीं करिएगा वीडियो, मैं खुद जल्दी जल्दी जा रहा हूँ, ठीक है, तो आप लोग स्किप नहीं करिएगा वीडियो, सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है जितना भी मैंने लाया है। नीट लेवल डायग्राम बनाना है, अरेंजमेंट मैग्नेटिक फील्ड का, ये वाला भी आपका जो है डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये दोनों अच्छे से कर लीजिएगा। लूप कंडक्टिंग वायर वाला, ठीक है, यहाँ पे लूप कंडक्टिंग वायर है और यहाँ पे आपका करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो दोनों में डिफरेंस है, तो इसके लिए दोनों का अलग अलग स्क्रीनशॉट मार के अच्छे से याद कर लीजिएगा, विद डायग्राम करना है आपको। फ्लेमिंग वाला मैंने बताया था, Fleming left hand rule right hand rule दोनों आएगा, तो दोनों कर लीजिएगा अच्छे से। हो पेपर टेस्ट, ये वाला जो आपका सेपरेशन ऑफ कंपाउंड में है, ये वाला जो डायग्राम के साथ पूछा जाता है, तो इसके लिए ये वाला प्रोसेस भी अच्छे से कर लीजिएगा। डी नीट लेबल डायग्राम बनाने को पूछ सकता है। देन आपका ये वाला प्रोसेस जो मैंने पहले भी बताया हुआ है, लेबल डायग्राम बनाना है किसका, आपका इंसिडेंट एंड एंगल जो रे है लाइट पासिंग होती है ग्लास से, आई और ई के रिस्पेक्टिव, मतलब I is equal to E show करना है, तो ये डायग्राम के साथ आपका जो सॉल्यूशन है वो करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका क्या हो जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आता है। तो मैं जितना भी आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट में, उसी का पार्ट है यहाँ पे। Complete the following ray diagram, मतलब ये जो रे डायग्राम दिया है इसको कंप्लीट करना है, मतलब इस टाइप से कंप्लीट करके बनाना है डायग्राम, ठीक है। ये वाला जो डायग्राम है इस तरीके से डायग्राम बनाना है, तो डायरेक्ट ऐसा भी दे सकता है क्वेश्चन, तो दोनों अच्छे से कर लेना, डायग्राम का प्रैक्टिस करोगे तो अच्छे से हो जाएगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं।
With the neat label diagram the total inter internal reference और क्रिटिकल एंगल के बारे में क्वेश्चन आता है। तो ये वाला क्वेश्चन आपका क्या हो जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। देखिए अगर आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपके लिए ये इंपॉर्टेंट लेक्चर है तो प्लीज़ चैनल को क्या कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि उनका भी हेल्प हो जाएगा एग्जाम के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका आ रहा है यहाँ से, draw neat label diagram, ray diagram बनाना है आपका किस पे, देखिए पहला एक इन्फिनिटी पे, दूसरा टू एफ वन और एफ टू एफ वन पे, फिर टू टू एफ वन पे, फिर बाद में टू एफ वन, फिर बाद में between F one and F two, then fifth वाला है F one and between the F one and optical O के बीच में। तो ये आपके फाइव टाइप के हैं। तो ऐसा डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ये दो ही मार्क्स का है। तो डायग्राम बनाना है, मोस्टली इसमें क्या बनाना है, डायग्राम बनाना है। ये फर्स्ट डायग्राम हो गया, ये आपका सेकंड डायग्राम हो गया, सेकंड वाला स्क्रीनशॉट मारते रहिएगा। ये थर्ड वाला डायग्राम हो गया पार्ट का, देन ये फोर्थ वाला डायग्राम हो गया। डायग्राम बनाते जाइएगा, डायग्राम बनाते जाइएगा। ये फिफ्थ वाला हो गया। डायग्राम प्रैक्टिस करोगे आपका हो जाएगा फटाफट, डायग्राम प्रैक्टिस करोगे जल्दी जल्दी हो जाएगा फट। फिफ्थ वाला मान लीजिए स्क्रीनशॉट। चलिए ये सिक्स्थ वाला आपका पार्ट जो उसी क्वेश्चन का है पूरा, ठीक है, ये स्क्रीनशॉट मार लीजिए। देन आगे है draw ray diagram, show image forming by con concave lens है, ये कॉनकेव लेंस है, इससे इमेज जो बन रही है उसके बारे में पूछ रहा है, उसका डायग्राम बनाना है, डायग्राम बनाना है। तो ये अच्छे से ये कर लीजिएगा क्वेश्चन। तो जो डायग्राम वाले क्वेश्चन है ज़्यादा अच्छे से करिएगा क्योंकि डायग्राम पे ज़्यादा मार्क्स मिलता है। Then draw neat label diagram, most important, most important, human eye का diagram, most important question, screenshot मार लीजिएगा और इसका जितना हो सकता है अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। ह्यूमन आई का डायग्राम जितना हो सकता है इम्पोर्ट आप लोग प्रैक्टिस करिएगा इस डायग्राम का। ये डायग्राम आपको एग्जाम में आएगा, आएगा, मिलेगा ये एग्जाम में आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। देन आपको draw the electron dot structure किसका, हाइड्रोजन का, फिर बाद में ऑक्सीजन के लिए, और यहाँ पे आपका मीथेन के लिए पूछा जा रहा है। तो देखिए ये क्वेश्चन आपके लिए क्या हो गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। फटाफट से स्क्रीनशॉट मार लीजिए, फटाफट से स्क्रीनशॉट मार लीजिए। ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा, जरूर देखने को मिलेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाईली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मार लीजिए स्क्रीनशॉट। आपका ये स्पेस मिशन के बारे में पूछेगा क्योंकि पीएसएलवी एक ही ये क्वेश्चन जो है आपका लास्ट चैप्टर में इंपॉर्टेंट है। लास्ट चैप्टर जो आपका Science 1 का है उसके अंदर पीएसएलवी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका डायग्राम अच्छे से कर लीजिएगा, हर एक पार्ट के बारे में आपको पता रहना चाहिए, कहाँ पे इंजन है, कहाँ पे सैटेलाइट होता है, और फर्स्ट स्टेज, सेकेंड third and fourth, चार ही स्टेज होते हैं यहाँ पे, तो चारों के चारों स्टेज आपको प्रॉपरली पता रहने चाहिए कि पहला सॉलिड फ्यूल, लिक्विड फ्यूल, फिर सॉलिड फ्यूल, फिर लिक्विड फ्यूल। तो ये प्रॉपरली डायग्राम इजीली बन जाएगा, बहुत सिंपल डायग्राम है, ठीक है। इसके बाद ये कंप्लीट द टेबल आएगा यहाँ पे, जैसे कार्बन दिया हुआ है यहाँ, स्ट्रक्चरल फार्मूला मीथेन एंड यहाँ पे क्या आ गया मीथेन, दो कार्बन, यहाँ पे इथेन बन जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा सी टू एस सिक्स और इथेन हो जाएगा। यहाँ पे तीन कार्बन, मतलब तीन कार्बन ऐसे लाइन से ड्रॉ करने का, हाइड्रोजन लगाने का, कार्बन की वैलेंसी चार कंप्लीट होनी चाहिए। ये लास्ट वाले में देखो यहाँ पे बीच में ये जो बॉन्ड डाल दिया रॉन्ग है, ठीक है, ये बॉन्ड नहीं डालना है, बीच में ये बॉन्ड नहीं आएगा, ठीक है, ये रॉन्ग है। तो नीचे का बॉन्ड ये जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में दिख रहा है उसको छोड़ के बाकी सब लगा लेना, ठीक है, बाकी सब सही है, इसे बीच में जो हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड दिख रहा है ये नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंप्लीट द टेबल, यहाँ पे भी देखो कंप्लीट द टेबल, हेलोजन, उसका स्ट्रक्चर, उसका कंडेंस फॉर्म, और ये बनाना है आप लोगों को, एग्जाम्पल एक देना है, कोई भी आप यहाँ पे बना सकते हो, कोई भी हेलोजन मतलब सी एच थ्री के साथ सी एल लगा के कोई भी कंपाउंड आप यहाँ पे फॉर्म कर सकते हो। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला पूछा है तो यहाँ पे स्ट्रक्चर बना देना, जैसा यहाँ पे अपन ने ओपन चेन में बनाया ऐसे ही वहाँ पे क्लोरीन लगा के बना देना एक स्ट्रक्चर। कंडेंस फॉर्म मतलब ऐसे आपको चिपका चिपका के सारे आइटम को बनाना है, ठीक है, और एग्जाम्पल एक कोई भी दे देना। तो ये देखिए आपको क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में इस टाइप का, ये देखिए उसका आंसर है, प्रॉपरली आप लोग कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने जरूर मिलेगा। देन आपका है आइडेंटिफाई द रिएक्शन, इसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन हो रहा है, तो सीधा सा डेफिनेशन क्या है, जिसमें ऑक्सीजन निकलेगा वो ऑक्सी, जिसमें ऑक्सीजन ऐड होगा ऑक्सीडेशन, और हाइड्रोजन निकलेगा वो क्या हो गया आपका रिडक्शन। लेकिन समझो जहां ऑक्सीजन हाइड्रोजन नहीं निकल रहा है वहां क्या होगा, तो वहाँ पे आप लोगों का देखना पड़ेगा चार्जेस के बेसिस पे। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, एफ ई और एस, एफ ई एस बना रहा है, तो इसमें क्या होगा, एफ ई जो है आपका रिडक्शन में जाएगा और सल्फर क्या होगा आपका, आ, क्या होगा, reduction of sulphur take place, F E take place oxidation, और आपका सल्फर का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। तो ये क्वेश्चन आपका क्या हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लीजिए। देन आपका ये जो सेल डायग्राम है, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का electrolysis process most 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 important question, एक ही क्वेश्चन है आपका ये, इलेक्ट्रो रिफाइनिंग का इलेक्ट ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका कभी कभार नाम भी पूछ लेता है कौन सा है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ ये यहाँ तक खत्म नहीं हुआ, इसका एक और थोड़ा सा पार्ट है, यहाँ तक है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, इसका भी स्क्रीनशॉट मार लीजिए एंड इसका भी स्क्रीनशॉट मार लीजिए फटाफट से। चलिए इसका पहले मार लीजिए।
फिर इसका मान लीजिए, देखिए आप लोग ने जितना भी मैं बोला रुका रुका के वीडियो को स्क्रीनशॉट मारिएगा, आप लोगों को इजीली मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने क्वेश्चन के साथ आंसर सब कुछ लाया था आपके लिए, तो आई थिंक यहाँ तक ख़त्म हो गया। और इतने ही आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो पेपर वन में आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में, पेपर वन में आपको देखने के लिए एग्जाम में मिलेंगे। तो थैंक यू सो मच. आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप वीडियो अच्छा लगा होगा और इन्फॉर्मेटिव होगा आपके लिए, तो आप लोग अपने दिल से सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। चलिए ठीक है, धन्यवाद और ऑल द बेस्ट सबको आपके एग्ज़ाम के लिए, Board Exam के लिए अच्छे से स्कोर करके आइएगा।